हाँ ठीक है मुझे बता देना कुछ हो तो ठीक है ठीक है ठीक है जी बताईये वो डॉक्तर अबॉर्शन के सिल्सिद्ध है कोई स्पेसिफिक रीजन अच्छली यह मेरी वाइफ है यह मेरी बेटी है यह मेरी बहन है जो घर में लड़किया बस इसी लिए कि घर में एक और सुरोज आते हैं हमारे पास और आप आये भी किसके पास अपॉशन के लिए एक डॉक्तर जोकी खुद एक और अउरत है बेटा आप क्या करते हूं जी मैं इससाद सी का फाइयर देटी है सीए बिटा आप कौन जी क्लास में हो इस इतने पर सिंटी तरुछ आते हैं कर को क्य आपके खुद के घर में एक सीए है कल का एक बाइट फ्यूचर बैठा है आप एक डॉक्टर से बात कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि मैं आपके लड़कियों बहुत कर दू आप जैसे घटियर सोस्वाले लोग लगा चाहते हैं और कल को मोरी लड़का बढ़ा होकर इन मास प्रख्री को सही का आपने मैं यही नहीं चाहता कि मेरे बेटियों का कोई बढ़े होकर रेप करें इसलिए आज मैं डड़की का नहीं ड़के का बॉर सुनकर आने हैं क्योंकि डॉक्तर मुझे डर है मुझे डर है इस बात का कि कल को अगर मेरा बेटा होगा तो वो भी बागी बढ़कों की तरह लड़कियों को छेड़ेगा जैसे इसे छेड़ा जाता है जब यह सीए की फ्लास से देने जाती है डॉक्टर डर मुझे इस बात कर दी है कि मैं अपने बेटे को कितनी ही अच्छी परवरिश्ट देता हूँ कितना ही पड़ा लिखा दूँ लेकिन किसी खलत सकत में पढ़कर या नशे में पढ़कर किसी और की बेहन का रेव करें और घर आके अपनी बेहन से नाखी तक मारें और डॉक्टर नौजवान तो नौजवान ये दरंदगी पचास साल के पूहे तक में दिखती है जिसकी वजासे ये मेरी बच्ची बार्थ में जाने से ड़ती है क्योंकि वहाँ का माली इसको प्यार करने के बहाने इदर उदर हाथ लगाता है और डॉक्टर मेरे घर अगर दस बीटियां भी हो जाएं तो ये बहुत पूश्य है बस मैं ये मिल जाता है कि मेरे घर के जान दखता है और मुझे तो शिकायत यहां के समाध और सुसाइटी से है जहां रेप के बाद सवाल लड़की पे उठाएगा है जिल्लत लड़कियों को उठानी पड़ती है दाने लड़कियों को मारे जाते है वजह कभी इनके कबड़े छोटे पढ़नाते है या यू कहूं कि कुछ लोगों की सोच छोटी पढ़ना है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ यह बोलने कि हमें जरुरत ही क्यों पढ़ती है कि बेटी बचाओ और इसी वजह से आज मैं यहां पे हूँ आपके पास क्योंकि मैं उस जल को यह खतम करना चाथा हूँ जिसकी वजह से हमें यह कहना पढ़ता है कि बेटी बचाओ चंग नुम्बतियां जला देने से, मोर्चे कर लेने से कुछ नामर्दों के अंदर का जानवर नहीं सो जाएगा नोच कर खाने की आदत नहीं बदल जाएगा कुछ इंसानों की सोच पर पड़ा जंग नहीं हट जाएगा